हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग? स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Khana khazana with Swati Pawar में। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गेहूं के आटे के मोदक की recipe, जो बहुत ही झटपट से और बहुत ही आसानी से बनके तैयार होते हैं, जो देखने में भी बहुत ही सुंदर होते हैं, स्वादिष्ट होते हैं, खाने में सेहत से भरपूर होते हैं। तो चलिए दोस्तों, मोदक बनाना हम स्टार्ट करते हैं। हमने यहाँ पे कढ़ाई ले ली है, गैस ऑन कर दिया है। अब हम इसमें डाल देंगे घी। एक चम्मच के करीब हमें यहाँ पे घी ले लेना है मोदक बनाने के लिए, आटे को भूनने के लिए। घी से अगर हम आटे को भुनेंगे तो हमारे मोदक जो है वो बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होंगे। घी हमारा यहाँ पे मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे, हमने यहाँ पे एक कटोरी के करीब गेहूं का आटा ले लिया है। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से गेहूं का आटा कम या ज्यादा कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे गेहूं के आटे को अच्छे तरीके से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो ही रखना है और इस तरीके से आटे को कलर चेंज होने तक भून लेना है, जब तक कि उसमें से धीमी सी खुशबू ना आने लगे। लो फ्लेम में ही इसे करेंगे। करीबन 10 से 15 मिनट तक हमें इसे चलाते रहना है, इसे भूनते रहना है। इस तरीके से अगर आप मोदक बनाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट बनके तैयार होंगे। इसे अच्छे तरीके से भून लेंगे हम। जैसे कि आप देख सकते हैं आटे का कलर हमारा हल्का सा चेंज हो चुका है। अब हम इस तरीके से थोड़ी सी जगह स्पेस खाली कर देंगे यहाँ पे और इसमें हल्का सा घी फिर से डालेंगे। घी हमें इकट्ठे नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो इसका स्वाद और भी अच्छा आएगा। इसमें थोड़ा सा घी हमें फिर से डाल देना। हमने एक चम्मच घी ले लिया है, इसे डाल देंगे। घी हमारा मेल्ट हो रहा है। अब हम इसमें डाल देंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स हमने यहाँ पे काजू बादाम और कुछ छुआड़े लिए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। इसे डाल देना है। इसे भी आटे के साथ अगर आप भूनते हैं तो मोदक का टेस्ट हमारा बहुत ही अच्छा आता है। इस तरीके से इसे हल्का सा बीच में ही ऐसे चला लेंगे। इस तरीके से चला लेना, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। अब आटे में ड्राई फ्रूट्स को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है हमें इस तरीके से, और इन्हें भी 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम में फ्राई कर लेंगे हम, रोस्ट कर लेंगे, जब तक कि इससे हल्की सी धीमी सी खुशबू ना आने लगे। घी हमें इकट्ठे नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अगर इकट्ठे डालेंगे तो हो सकता है कि आटे में हमारा घी ज़्यादा हो जाए और हमारे मोदक अच्छे से ना बन पाए। अगर थोड़ा थोड़ा करके आप डालेंगे तो ज़रूरत के हिसाब से डाल पाएंगे। इसे अभी फिर से रोस्ट कर लेना है हमें, थोड़ा सा भून लेना है हल्का सा, देखिए इस तरीके से, ताकि ड्राई फ्रूट्स का भी कच्चापन, आटे का भी कच्चापन हमारा दूर हो सके।
जैसे कि आप देख सकते हैं आटे का हमारा यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है। देखिए इस तरीके से कलर हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी हमने यहाँ पे आधा कटोरी के करीब लिया था। इसी कटोरे से हमने एक कटोरा गेहूं का आटा लिया था और आधा कटोरी के करीब हमने यहाँ पे चीनी ले ली है। इसी मेजरमेंट के हिसाब से आपको मोदक बनाना है तो आपके मोदक बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार होंगे। इस तरीके से इसे मिला लेंगे। हमने यहाँ पे दूध ले लिया है। दूध आपको डालना है इसमें आधा ग्लास या फिर एक ग्लास के करीब भी आप इसमें डाल सकते हैं। इस तरीके से दूध डाल देंगे और सारे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से कर लेना है। इस तरीके से सबको मिला लेंगे अच्छे तरीके से। जैसे कि आप देख सकते हैं मोदक के लिए मिक्सर हमारा बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। इस तरीके से आपको बना लेना है। अब हम इसमें डाल देंगे नारियल किस। नारियल किस डाल देना है हमें, नारियल का बुरादा डाल देना है। इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। इसके बाद इसमें मोदक बनाएंगे। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। प्लेट में निकाल लेना है हमें। मिक्सर हमारा यहाँ पे ठंडा हो चुका है। अब हम यहाँ पे लेंगे मोदक मोल्ड। हमने यहाँ पे मोदक मोल्ड ले लिया प्लास्टिक वाला। इस तरीके से इसे ओपन कर लेंगे और इसके आसपास हम घी से इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे या फिर आप ऑयल से भी ग्रीस कर सकते हैं। इस तरीके से कर लेना है हमें। इससे हमारे मोदक है वो बहुत ही अच्छे निकलेंगे। इस तरीके से अब इसे ऑफ कर देंगे। इस तरीके से कर लेना है। अब हम इसमें थोड़ा सा डो लगा लेंगे। डो ले लेना है थोड़ा सा। इस तरीके से कर लेंगे डो को। इस तरीके से डो कर लेना। अगर आप चाहे तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं। लड्डू भी बहुत अच्छे बनके तैयार होंगे हमारे। इस तरीके से हमें इसमें डो भर देना है अच्छे तरीके से, अच्छे से दबाते हुए इस तरीके से डो डाल देंगे हम। जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से इसे पैक कर लेंगे। अच्छे तरीके से इसे दबा लेना है। इस तरीके से मोल्ड में हमने सारे डो को भर दिया। इसे अच्छे तरीके से दबा लेंगे और जितना एक्स्ट्रा हमें यहाँ पे डो है लगा हुआ निकला है बाहर, इसे निकाल लेना इस तरीके से। इस तरीके से कर लेंगे। अब इसे धीमे से आहिस्ता से हमें ओपन कर लेना है। देखिए इस तरीके से कर लेंगे। इस तरीके से इसे निकाल लेना। देखिए हमारा मोदक बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। एकदम डिजाइनदार बहुत ही अच्छा बनके तैयार हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमें मोदक बना लेना है। अब हम यहाँ पे एक प्लेट लेंगे और मोदक को रख देना है हमें इस तरीके से। इसी तरीके से सारे मोदक हम बना के तैयार कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं सारे मोदक हमारे बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। देखिए बहुत ही अच्छे से मोदक हमारे बनके तैयार हुए हैं।
देखिए एकदम इस तरीके से मोदक बनके तैयार हुए हैं। तो इस गणेश चतुर्थी, इस गणेश जी में आप मेरे तरीके से गेहूं के आटे के मोदक ट्राई करिए जरूर, सबको बहुत ही पसंद आएंगे, जो सेहत से भरपूर और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होंगे। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की modak की recipe? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।